Hello guys, welcome to Cummins Service Anwar. तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में दिखाएंगे ये गाड़ी जो पिकअप 20 से ज़्यादा नहीं ले रहा है, तो 20 किलोमीटर पर आवर से ये पिकअप नहीं ले रहा है। तो इसका कारण क्या है हम देखेंगे। तो ये है, देख सकते हो, आठ चालीस पच्चीस टी के BS6 हाईवा ट्रक है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो ज़रूर समझ में आएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे और समझते रहे, तो नया नया कुछ सीखने मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्किप मत करिए क्योंकि समझ में नहीं आएगा, तो स्किप नहीं करना हो चाहिए। ओके, तो फ्रेंड्स, हम इसका जो मीटर बोर्ड है, मीटर बोर्ड के ऊपर जाके देखेंगे क्या कंडीशन है मीटर बोर्ड का। ओके, तो फ्रेंड्स, हम चाबी ऑन किया तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो स्टॉप इंजन जला हुआ है, उसके बाद चेक लैम्प जला हुआ है और scr system fault बता रहा है, visit workshop stop engine. तो ये फॉल्ट क्या है, तो हम पहले गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे स्टार्ट करने से क्या होता है। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से कर, कर दिया, उसके बाद आप देख सकते हो डीपीएफ का जो लैंप है वो जल गया और ये क्लस्टर मीटर पर देख सकते हो ये लिखा उठ रहा है regeneration required. तो फ्रेंड्स, regeneration required, रीजनरेशन मांग रहा है गाड़ी। तो फ्रेंड्स, हम गाड़ी को जो डैशबोर्ड स्विच है उससे रीजनरेशन कर सकते हो, ये मैनुअल रीजनरेशन भी काम चलेगा। तो फ्रेंड्स, हम पहले गाड़ी को चला कर देख लेते हैं कि कितना स्पीड में जाता है। तो फ्रेंड्स, हम गाड़ी को स्पीड चेक किया तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये 20 के ऊपर नहीं जा रहा है। तो थोड़ा साइड में गाड़ी को पार्क कर लिया। पार्क करने के बाद हम इसका जो डैशबोर्ड स्विच है, डैशबोर्ड स्विच से हमें रीजनरेशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये है रीजनरेशन फोर्स स्विच जो आप मैनुअली रीजनरेशन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये गाड़ी चलते चलते आया, तो रनिंग गाड़ी है, तो इसका जो रीजनरेशन स्विच है ये अभी कम नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स, ये काम क्यों नहीं कर रहा है, तो रीजनरेशन से पहले बहुत सारे कंडीशन होता है। तो हम पहले इसका जो लैपटॉप है, सॉफ्टवेयर के है, सॉफ्टवेयर को कनेक्ट कर लेते हैं क्या क्या fault code है। तो फ्रेंड्स, पहले, पहला fault code देखते, देख सकते हो 5276 जो fault code है, engine exhaust back pressure regulator position sensor circuit voltage below normal और शॉर्टेड टू लो सोर्स। तो फ्रेंड्स, इंजन एडजस्ट जो पाइप है उसमें एडजस्ट ब्रेक का सेंसर लगा रहता है, तो उसमें उसका जो कनेक्टर है, कनेक्टर खोल, खुला हुआ था, इसलिए ये fault code एक्टिव हो गया। तो उसको कनेक्टर को लगा दिया, वो fault code इनएक्टिव हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स अब देख सकते हो 3753 जो fault code है, diesel particulate filter active regeneration inhibited duty system condition exist. तो फ्रेंड्स ये जो प्रॉब्लम है 3753 जो fault code है, ये है रीजनरेशन का fault code. इसी के कारण ही सब कुछ बाकी जो fault code जो है उस आया है। तो फ्रेंड्स ये 3753 जो fault code है इसको हमको इनएक्टिव करना होगा। तो इनएक्टिव करने से ये जो रीजनरेशन कब जब कंप्लीट होगा ये 3753 कम बनेगा। ओके, तो फ्रेंड्स उसके बाद आप देख सकते हो 3151 जो fault code है वो इसी के कारण आया है। थ्री सेवन फाइव जो फाइव थ्री है वो fault code के कारण। ओके, उसके बाद आप देख सकते हो 4487, 4489 ये डोजिंग माल फंक्शनिंग के लिए है। और उसके बाद आप देख सकते हो इसका जो fault code है 3714, तो engine protection torque direct condition exist. तो फ्रेंड्स ये fault code एक्टिव होने के वजह से भी ये जो रीजनरेशन प्रोसेस है लैपटॉप से नहीं होगा। तो पहले ये 3714 को इनएक्टिव करना होगा। तो फ्रेंड्स 3714 इनएक्टिव कैसे करें, तो हम fault code को रीसेट कर सकते हो। रीसेट करने से भी ये जो 3714 3712 जो fault code है ये इनएक्टिव हो जाएगा। लेकिन इस गाड़ी में रीसेट करने के बाद हम देखा जो 3714 और 3753 जो fault code है ये बचा हुआ था। तो फ्रेंड्स ये 3714 और 3753 जो fault code है इसके दोनों fault code बचा था। तो पहले 3714 इनएक्टिव नहीं हो रहा था, तो जो रीजनरेशन जो हम मोबाइल से कर रहे थे वो रीजनरेशन नहीं हो रहा था। तो फ्रेंड्स जो रीजनरेशन नहीं हो रहा, नहीं होने का कारण और कुछ भी हो सकता है। जो आपका जो scr system जो है उसमें जो आप यहाँ पर देख सकते हो, the test has stop could not start because an engine protection torque direct. तो फ्रेंड्स जो 3714 fault code है उसके कारण ये जो रीजनरेशन स्टार्ट नहीं हो रहा था। तो फ्रेंड्स 3714 को इनएक्टिव कर लेना चाहिए पहले, तब भी रीजनरेशन स्टार्ट होगा। तो फ्रेंड्स हमें सैंतीस चौदह को इनएक्टिव करने का, का यहाँ पर देख देख सकते हो। Correct the issue key off allow the ECM to completely power down. तो फ्रेंड्स इसका जो ईसीएम का पावर पूरा का पूरा बंद कर दिया चाबी ऑन करके, उसके बाद हमें गाड़ी को स्टार्ट किया और कैलिब्रेशन से भी ये आप कर सकते हो। तो ओके, तो उसके बाद अब आया the test has stop could not because the engine coolant temperature is too low. तो friends engine coolant temperature low होने के वजह से भी प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगा। उसके बाद आप देख सकते हो ये allow the engine after treatment system to cool down. तो फ्रेंड्स ये सीआर सिस्टम जो है वो गर्म होने के वजह से भी ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगा। तो फ्रेंड्स ये ध्यान में रखे रखना होगा, जो इंजन एसीआर सिस्टम जो है उसको कूल डाउन करना होगा पहले, उसके बाद आपका जो इंजन कूलेंट टेम्परेचर जो है वो इंजन कूलेंट टेम्परेचर के ऊपर भी डिपेंड करता है। उसके बाद आप देख सकते हो जो fault code है सैंतीस चौदह वो एक्टिव कारण के होने की वजह से रीजनरेशन नहीं ऑन होगा। तो फ्रेंड्स हमें जब ये सैंतीस चौदह fault code इनएक्टिव कर लिया कंप्लीटली पावर डाउन करके, तो उसके बाद हम जो इनहिबिट स्विच जो है गा, गाड़ी का, sorry regeneration switch, regeneration force switch, उसको दबा के हम रीजनरेशन ऑन कर दिया। तो फ्रेंड्स गाड़ी को पहले ठंडा करना चाहिए। ठंडा करने के बाद जो fault code है, fault code को इरेज जो सैंतीस चौदह fault code है वो इनएक्टिव करना होगा। इनएक्टिव करने के बाद जो सैंतीस तिरपन जो fault code बचा हुआ था, तो सैंतीस तिरपन जो fault code वो सर्विस रीजनरेशन एक्टिव हो गया डैशबोर्ड स्विच से। उसके बाद ऑटोमेटिकली जो सर्विस रीजनरेशन कंप्लीट हुआ तो वो fault code सैंतीस तिरपन इनएक्टिव हो गया। तो इनएक्टिव हो गया तो काम कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में थोड़ा जानकारी मिल मिल रहा है। तो इसके बाद जो हम वीडियो बनाएंगे तो पूरा लाइव वीडियो बनाएंगे इसमें।